Top 4 Best Laptop for Students के लिए, तो भी अगर आप student हो, अगर आपका budget 50,000 है, 50,000 के budget में आपने gaming भी करना है, video acting भी करना है, कोई heavy software use भी करना है, कोई loaded firefake काम भी करना है, and अगर आपका budget 50,000 है, ये वीडियो में specially आपके लिए करो, मैं आज बात करूँगा, top 4 laptop बताऊँगा, तो बात कर सीदा number 4, number 4 की बात करते हैं, लेकिन number 4 की बात करने से पहले, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, भी मैं आपको जितने भी laptop बताऊँगा, वो video acting के लिए best होने वाले, अगर आपने 4K भी try करना है, आप कर सकते हो, अगर आपने gaming करना है, high graphic पर अगर आप gaming करना चाहते हो, आप normally easily कर सकोगे, प्लस भी अगर आपको office work के लिए चाहिए, student हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, आपके लिए best deal होने वाले, अगर आपने offline काम करना है, जा classes बरा लगानी है, अगर आपने online classes लगानी है, आपके लिए भी बहुत अगड़े होने वाले है, प्लस अगर आपने आपको बता देना चाहता हो, कि इनकी build quality, प्लस इसका design, वो बहुत ज़्यादा इसको suit करता है, प्लस MI brand है, प्लस भी अगर आपका कोई काम ऐसा है, कि आपको keyboard पे ज़्यादा काम करना पड़ता है, आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाले है, विकरस आपको trackpad and touchpad यह creator काम करना है, यह developer काम करना है, प्लस भी अगर आप gaming वगारा भी करना जाते हो, आप कर सकते हो, विकरस आपको graphic card की बात करूँ, आपको MX350 2GB graphic card मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते, I5 10th generation के साथ देखने को मिलगा, तो specification के according देखा जाए, laptop पूरा loaded देखने को मिल जाता है, मैं आप आपको main specification बता देता हूँ, थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं वाई, तो यह display की बातों को 40 inch full HD display मिल जाते, जो की anti-glate display प्रोसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाते, प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते, graphic card की बात करूँ, आपको NVIDIA MX 3502GB देखने को मिल जाता है, operating system की बात करूँ, आपको 10 hours का battery backup provide कर देता है, price की बात करूँ, आपको 51,000 के budget में MI notebook horizon देखने को मिल जाता है, तो यह main specification मैं आपको बता दिया, MI notebook horizon के, अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, इसका minus point सिर्फ य देखने को मिलता है, कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, तो आप इस चीज़ को दियान में रखना, कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता, जो कि सच में एक minus point आ जाता है, तो आप देख लेना, अगर आपको यह laptop जो आपके लिए यह laptop बिल्कुल भी नहीं बना, इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा, अभी आगे बात करते है, number 3 की, number 3 की बात करू, number 3 पर यार मैंने रखा Acer Spire 5 को, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपको पचास अजार से कम है, तो यह laptop आपको 45,000 क के बचेट में मिल जाता है, 45,000 के बचेट में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं, बहुत अगड़े specification में आपको बताते हैं, तो हम सीधी बात करते हैं, specification की, तो यह display की बातों को 14 इंच 4D plus display मिल जाती, जो की IPS panel display, processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8 2GB मिल जाते है, expendable आप कर सकते हो, पस आपको 512GB SSD के benefit की अगर मैं बात करूँ, तो SSD का benefit यह होता है, अगर आप data अगरा जल्दी transfer करना जाते हो, तो आपके लिए बहुत benefit करेगी, as comparison किया जा है, HDD के साथ, HDD की speed बहुत slow होती है, ठीक है, अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो, तो इसको यार, आदा गंटा, 40 मिनिर ऐसे लगते है, लेकिन SSD में आपको यह चीज़ी नहीं देखने को मिलेगी, जो कि सच में SSD ही लेनी चाहिए, अगर आप data अगरा ज्यादा transfer करते हो, graphic card की बात करूं, आपको Nvidia G4 MX350 देखने को मिलेगा, उप्रेदी सेस्टों की बातों क Acer Aspire 5 के भी, अगर मैं specification के according देखा जो, तो बहुत ज्यादा सही है, भई आपको 45 तों के budget से लेके, 50,000 के budget तक यह laptop देखने को मिल जाता है, तो भई अगर आपने office बर के लिए चाहिए, student हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, अगर programming करने है, coding करने है, कोई heavy software यूज़ करना है, या gaming करना जाते हो, आप इस पे कर सकते हो, आपको 2GB graphic card मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते है, जिसको आप upgrade कर जाते हो, 16GB तक, अगर आपने video editing करना है, तो भई, मैं आपको recommend करना जाता हूँ, आपने 16GB RAM के और minimum चल जाना, उसको upgrade कर लेना, आपके लिए ही benefit होने वाला, अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो, comment section में comment कर सकते हो, जो मैं रोजे instagram फे मैं से कर सकते है, मैंने link वगरा description box में दिया हूँ है, अभी आगे बात करते है, number 2 की, तो अभी बात करते है, number 2 की, लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ, number 2 and number 1 को, दोनों को मैंने combine कर दिया, because दोनों ह आपके बारे में clear कर देता हूँ, भी अगर आपको office work के लिए चाहिए, अगर आपको gaming design नहीं चाहिए, तो Acer ispire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है, but अगर आपको gaming design चाहिए, अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता, आपको specification loaded चाहिए, का अगर आपने कोई heavy software यूज करना है, gaming gaming करने है, video editing करने है आपके लिए best नहीं बला है, इस से nitro five आप जा सकते हो, तो अगर आपको gaming करना जाते हो, मैंने आपको बता दिया, अगर आप coffee भाट के लिए चाहिए, मैंने आपको भी बता दिया, अभी बात करते है, तो यह display की बातों को 15.6 inch Full HD Plus display मिल जाती, जो की 16 इसको गलत भी नहीं कह सकता है इस चीज को आप दियान में रखना पुरसर की बातों को आपको फिंगर्प्रिंट वगारा भी देखने को मिलेगा बैंटरी की बात करूं आपको सेवन आवस का बैटरी बैकप पर वाइड कर देता है प्राइस की बात करूं इसका प्राइस देखने को मिल जाएगा तो यह अभी बात करते हैं इस तो डिस्प्ले की बातों को फिफ्टी पाइस पैनल डिस्प्ले मिल जाते हैं जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आते हैं आप पर शासर की बात करूं इसमें भी आपको एम्टी राजन फार्फ देखने को मिलेगा 3500HS के स लाज़ा थेक है स्टोरेश की बातों को एट जी बी रैम जाते हैं अपको फिफ्टी सावन थाउसन के बजट में इस से नीट्रोफ देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको दोनों ही लैप्टप्स के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको लैप्टोप बताएं अपर चला जाता है तो अगर आप एक्स्टा प्यकर सकते हो तो मैं आपको कहना चाता हूँ आपके लिए यह दोनों लैप्टप बहुत अग्डे होने वाले अगर आप एक्स्टा थोड़ा सब भी प्यकर सकते हो तो आप अगर आपको गेमिंग डिजान नहीं चाहिए तो Acer Spire 5 आपके लिए perfect deal हो सकता है अगर मतलब अगर आपका budget 50,000 से भी कम है तो Acer Spire 5 आपके लिए best deal हो सकता है इस price range में Acer बहुत तगड़ा है भी अगर आपका budget 30,000 होता है तो मैं आपको Lenovo laptop के और जाने को कहा है था इस price range में Lenovo बहुत तगड़ा कर रहा है लेकिन अगर आपका budget 45,000 से लेके 55,000 हो जाता है इस price range में Acer laptop बहुत जादा तगड़े है तो यार अभी मैंने आपको top 4 laptop बता दिया जो कि आपके लिए perfect deal हो सकता है अगर आप कोई भी हैवी software यूज़ करना जाते हो पढ़ते हो पढ़ाते हो ओफिस पर के लिए चाहिए programming करना है, coding करना है जगर आपने as a creator काम करना है, as a developer काम करना है जग कोई भी loaded file पर काम करना आप सभी के लिए जो मैंने आपको laptop बता है वो बहुत अगड़े होने वाले है अब ही मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है अगर आपको मेरी पेच्छे लगी यार वीडियो को like करताना, comment करताना, share करताना, दोस्तों को बेताना दोस्तों के भी दोस्तों को बेताना, उनको भी कहातना कि चाहँ को गदा सब्सक्राब, वीडियो को करते like and Instagram आपको फोलो, link आपको description box में देखने को मिल जाएगा उसको जाट गोलना, मिलते next वीडियो में ने वीडियो को साथ, thank you